Hello student, Kalyani IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं लखन दायमा, आपको mppsc mains exam के लिए सेकंड पेपर का फर्स्ट पार्ट पढ़ा रहा हूं, जिसका नाम है संविधान शासन व्यवस्था, राजनीति तथा प्रशासनिक संरचना। फ्रेंड, आज हम आपको पढ़ाएंगे न्यायपालिका के बारे में। तो न्यायपालिका में सबसे पहले हम आपको बताएंगे इसका अर्थ क्या है, ठीक है। तो न्यायपालिका को पढ़ने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि न्याय का अर्थ क्या होता है, ठीक है। तो जैसे हम देखते हैं कि सभी व्यक्ति को न्याय की आवश्यकता है वर्तमान में, ठीक है। तो न्याय का अर्थ होता क्या है, तो आपको ध्यान रखना है <clears throat> कि न्याय का संबंध समाज में जीवन तथा सार्वजनिक जीवन को व्यवस्थित करने के तौर तरीकों से होता है। हर समझ में तो हम देखते हैं कि न्याय का अर्थ क्या है। तो न्याय का अर्थ हम देखते हैं कि समाज में जीवन और सार्वजनिक जीवन को व्यवस्थित करने वाले जो तौर तरीके होते हैं वही क्या कहलाते हैं, न्याय कहलाते हैं। और इससे समाज के विभिन्न वर्गों के मध्य सामाजिक लाभ और सामाजिक कर्तव्यों का बंटवारा संभव हो पाता है। यह न्याय का अर्थ होता है। अब इसके बाद फिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने न्याय के संबंध में अपने विचार व्यक्त किए हैं, तो इनके विचार क्या है ये देखिए। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के शब्दों में न्याय का अर्थ क्या होता है, तो इन्होंने कहा कि न्यायपूर्ण समाज वह है जिसमें परस्पर समान या परस्पर सम्मान की बढ़ती हुई भावना और अपमान की घटती हुई भावना मिलकर करुणा से भरे समाज का निर्माण करे, यही कहलाता है न्याय। हरा समझ में ये आपको ध्यान रखना है। तो ये इनका विचार है फ्रेंड। तो एग्जाम में अगर आपसे पूछें तीन नंबर में कि न्याय का अर्थ लिखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के शब्दों में, तो आपको फिर यह बताना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए आगे अगला आता है जे एस मिल के शब्दों में। तो जे एस मिल ने न्याय का अर्थ क्या बताया है, तो इन्होंने कहा है कि न्याय में ऐसा कुछ अंतर्निहित है जिसे करना न सिर्फ सही है और न करना, ठीक है, और न करना सिर्फ गलत। क्या कहा इन्होंने? इन्होंने कहा जे एस मिल ने कि न्याय में ऐसा कुछ अंतर्निहित है जिसे करना न सिर्फ सही है और न करना सिर्फ गलत है, बल्कि जिस पर बतौर अपने नैतिक अधिकार कोई व्यक्ति विशेष हमेशा दावा जता सकता है उसे ही हम न्याय कहते हैं। ये जे एस मिल के शब्दों में न्याय का अर्थ होता है। अब इसके बाद फिर न्यायपालिका किसे कहा जाता है? तो न्यायपालिका का अर्थ आपको ध्यान रखना है कि विधियों की व्याख्या करने व उनका उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों को दंडित करने की संस्थागत व्यवस्था को हम न्यायपालिका कहते हैं। ये न्यायपालिका का अर्थ होता है। मतलब क्या हुआ कि जब कोई भी व्यक्ति कानून का या विधि का उल्लंघन करता है तो उसे सजा देने के लिए एक संस्था होती है या एक व्यवस्था होती है, तो वही क्या कहलाती है? न्यायपालिका कहलाती है। तो ये तीन नंबर में आपसे पूछ सकता है कि न्यायपालिका का अर्थ क्या है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें आगे जो न्यायपालिका होती है, तो न्यायपालिका के स्तर कौन-कौन से हमारे भारत में है? तो हमारे भारत में न्यायपालिका के तीन स्तर होते हैं फ्रेंड, और इन तीन स्तर में सर्वोच्च स्तर पर हमारा सर्वोच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय होता है। तो हमारे भारत में जो न्यायपालिका होती है तीन स्तर में बटी होती है। तो इसके तीन स्तर कौन से होते हैं? तो पहले स्तर पर देखिए आप उच्चतम न्यायालय, इसे उच्चतम न्यायालय को कहा जाता है सर्वोच्च न्यायालय, और यह दिल्ली में स्थित है। ठीक है, इसके फिर अधीन रहकर कार्य करते हैं हमारे उच्च न्यायालय। तो सबसे ऊपर उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय, उसके नीचे फिर उच्च न्यायालय जो राज्यों के लिए होते हैं, ठीक है, राज्यों में कार्य करते हैं। इसके बाद फिर प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था है, या एक उच्च न्यायालय एक से अधिक राज्यों के लिए भी हो सकता है। ठीक है, इसके बाद फिर इससे उच्च न्यायालय के अधीन रहकर जो न्यायालय कार्य करते हैं उन्हें ही अधीनस्थ न्यायालय कहा जाता है, और यही अधीनस्थ न्यायालय के अंतर्गत हमारे जिला एवं सत्र न्यायालय आते हैं। ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड, ये इनका स्तर होता है न्यायपालिका का हमारे भारत में। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें आगे अगला आता है उच्चतर न्यायपालिका। मतलब हमारे भारत में उच्चतर न्यायपालिका के अंतर्गत कौन-कौन से न्यायालय को रखा गया है? तो हमारे भारत में उच्चतम न्यायालय को और उच्च न्यायालय को, इन दोनों को मिलाकर ही उच्चतर न्यायपालिका कहा जाता है। इसके बाद फिर अधीनस्थ न्यायपालिका किसे कहते हैं? तो अधीनस्थ न्यायपालिका का अर्थ होता है जो अधीन रहकर कार्य करती है या नियंत्रण में रहकर कार्य करती है, तो उसे अधीनस्थ न्यायालय कहते हैं। आ रहा समझ में? अब आप सोच रहे होंगे कि क्या उच्च न्यायालय उच्चतम न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय के अधीन रहकर कार्य नहीं करता होगा? करता है, लेकिन पूर्ण रूप से नियंत्रण सर्वोच्च न्यायालय का भी इन पर नहीं होता। किस पर? उच्च न्यायालयों पर, क्योंकि इनका जो प्रशासनिक शक्ति कार्य होता है या प्रशासनिक शक्तियां होती हैं, तो प्रशासनिक शक्तियों के मामले में उच्च न्यायालय भी स्वतंत्र होता है। उस मामले में वह सर्वोच्च न्यायालय के नियंत्रण में रहकर कार्य नहीं करता। आ रहा समझ में? इसलिए सर्वोच्च न्यायालय को और उच्च न्यायालय को उच्चतर न्यायपालिका की श्रेणी में रखा गया है। अब इसका मतलब यह नहीं है कि सर्वोच्च न्यायालय बिल्कुल भी नियंत्रण नहीं कर सकता उच्च न्यायालय पर, तो उच्चतम न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय का उच्च न्यायालय पर नियंत्रण रहता है। ठीक है, कुछ परिस्थितियों में रहता है, कुछ परिस्थितियों में नहीं रहता। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है फ्रेंड।
तो ये उच्चतर न्यायपालिका और निम्नतर न्यायपालिका या अधीनस्थ न्यायपालिका के बारे में हमने आपको बताया है। ठीक है, तो समझ गए आप सभी लोग अधीनस्थ न्यायालय क्या है। तो जो अधीनस्थ रहकर कार्य करते हैं या नियंत्रण में रहकर कार्य करते हैं तो उसे अधीनस्थ न्यायपालिका कहते हैं। और इसके अंतर्गत क्या जाएगा, तो इसके अंतर्गत जिला एवं सत्र न्यायालय आता है और यह उच्च न्यायालय के नियंत्रण में रहकर कार्य करते हैं। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद देखिए इसमें आगे अगला आता है इस न्यायपालिका से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जो आपको ध्यान रखना है। तो सभी अधीनस्थ न्यायपालिकाएं प्रशासनिक दृष्टि से उच्च न्यायालय के प्रत्यक्ष नियंत्रण में रहकर कार्य करती है। आ रहा समझ में? इसका मतलब यह हुआ कि हमारे भारत में जितने भी अधीनस्थ न्यायालय होते हैं तो ये अधीनस्थ न्यायालय हमारे उच्च न्यायालय के नियंत्रण में रहकर कार्य करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। इसका अर्थ क्या हुआ, तो इसका अर्थ है कि उच्च न्यायालय इनके निर्णयों की अपील सुनता है और अपील सुनने के साथ साथ प्रशासन की निगरानी भी करता है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। ठीक है, अब इसके बाद देखिए, अभी प्रशासन का मतलब क्या हुआ, तो प्रशासन का मतलब होता है जैसे कर्मचारियों की भर्ती करना न्यायालय में, इसके बाद में इनका टाइम बढ़ाना है घटाना है, ठीक है, इनका प्रमोशन करने की बात आती है, कब छुट्टी रखना है कब छुट्टी नहीं रखना है, ये सभी ये सभी बातें या सभी प्रक्रियाएं सभी कार्यप्रणाली प्रशासन के अंतर्गत आती है। और जो अधीनस्थ न्यायालय होते हैं उनकी कार्यप्रणाली पर भी हमारा उच्च न्यायालय निगरानी रखता है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है कि उच्च न्यायालय न्यायिक दृष्टि से सर्वोच्च न्यायालय के अधीन होकर कार्य करते हैं या नियंत्रण में रहकर कार्य करते हैं, किंतु प्रशासनिक दृष्टि से इन पर सर्वोच्च न्यायालय का कोई नियंत्रण नहीं होता। यह आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। इसका अर्थ क्या हुआ, इसका अर्थ यह है कि हमारा जो सर्वोच्च न्यायालय होता है तो न्यायिक क्षेत्र के मामले में तो सर्वोच्च न्यायालय उच्च न्यायालय पर नियंत्रण रखता है, परंतु प्रशासनिक क्षेत्र में या जो प्रशासनिक कार्य होता है इससे संबंधित हमारे सर्वोच्च न्यायालय का उच्च न्यायालय पर नियंत्रण नहीं होता। अब ये प्रशासनिक कार्य क्या है, तो प्रशासनिक कार्य में थोड़ी देर पहले ही हमने आपको बताया कि जैसे कर्मचारियों की भर्ती करना, तो आप कर्मचारी कौन, जैसे टाइपिस्ट है, इसके बाद में भृत्य है, ठीक है, इनकी भर्ती करना, इसका प्रमोशन डिमोशन करना, ये सारे काम हमारे न्यायालय उच्च न्यायालय ही करते हैं। और कब इन कर्मचारियों को छुट्टी देना है, कब छुट्टी नहीं देना है, आ रहा समझ में? तो ये समस्त कार्यवाही प्रशासनिक कार्य के अंतर्गत आते हैं उच्च न्यायालय के। ठीक है, तो इन मामलों में हमारा सुप्रीम कोर्ट उच्च न्यायालय में हस्तक्षेप नहीं करता। बाकी जब न्याय की बात आती है, न्यायिक क्षेत्र की बात आती है, तो उसमें हमारा सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट पर दबाव बना सकता है या उस पर नियंत्रण रखता है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद फिर अगला पॉइंट इसमें आता है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा उच्च न्यायालयों के निर्णय को बदला जा सकता है। आ रहा समझ में? अगर उच्च न्यायालय ने कोई डिसीजन दिया है तो उसके डिसीजन को, उसके निर्णय को हमारा सर्वोच्च न्यायालय बदल सकता है। इसके बाद फिर न्यायाधीशों की नियुक्ति एवं उसके स्थानांतरण में भी इसका रोल होता है, किसका? हमारा सर्वोच्च न्यायालय का। ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए अगला महत्वपूर्ण फैक्ट इसमें कि न्यायपालिका के अलावा कुछ अधिकरण भी किसी विशेष विभाग या विशेष अधिनियम से जुड़े मामलों को देखने के लिए स्थापित किए गए हैं। मतलब हमारे भारत में सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और जो अधीनस्थ न्यायालय ये तो कार्य कर ही रहे हैं। इनके अलावा भी हमारे भारत में विशेष अधिनियम के तहत कुछ हमारे भारत में अधिकरणों को गठित किया जाता है, कुछ प्राधिकरणों को गठित किया जाता है या स्थापित किया गया है। तो यह प्रावधान हमारे भारत में कब किया गया था? तो यह प्रावधान हमारे भारत में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत किया गया था और इसमें संविधान में भाग चौदह का खंड क जोड़ा गया और इसमें अनुच्छेद तीन सौ तेईस का खंड क और अनुच्छेद तीन सौ तेईस का खंड ख ये इसमें जोड़ा जाता है। आ रहा समझ में? तो कुछ प्राधिकरण होते हैं, कुछ अधिकरण होते हैं जो हमारे न्यायपालिका की तरह ही कार्य करते हैं। आ रहा समझ में? तो बहुत सारे ऐसे ट्रिब्यूनल हैं, अधिकरण हैं, जहाँ जहाँ पर जिसका नंबर आएगा वहाँ वहाँ पर हम आपको उसके बारे में बताते जाएंगे। ठीक है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद देखिए आगे अगला <clears throat> अगला पॉइंट इसमें आता है कि अधिकरणों की तरह या प्राधिकरणों की तरह ही कुछ आयोग, कुछ बोर्ड और कुछ फोरम ये हमारे भारत में कार्य कर रहे हैं, जिनकी कार्यशैली अधिकरणों के समान ही होती है। इसके बाद फिर न्यायपालिका के प्रयोग में या न्यायपालिका के प्रयोग से विकसित कुछ अन्य संस्थाएं हैं। मतलब हमारी जो न्यायपालिका कार्य कर रही है तो इससे से संबंधित कुछ संस्थाएं हैं जिनके नाम आपको ध्यान रखना है। तो इससे संबंधित कुछ संस्थाओं के नाम में लोक अदालत, इसके बाद में उपभोक्ता अदालत, बाल व किशोर न्यायालय, इसके बाद फास्ट ट्रैक कोर्ट, इसके बाद में फिर मोबाइल कोर्ट और ई अदालत, इसके बाद में ग्राम न्यायालय। ये ऐसे संस्थाएं जो हमारी न्यायपालिका से, से ही संबंधित हैं और यह भी कार्य वर्तमान में सभी कार्य कर रही है ये संस्थाएं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। इसके बाद फिर अब आगे देखिए, इसमें हमारे भारत में जो न्यायपालिका होती है, तो भारत में जो न्यायपालिका है उसकी न्याय व्यवस्था की विशेषताएं क्या हैं। ठीक है, तो भारत में जो न्यायिक व्यवस्था है इसकी कुछ प्रमुख विशेषताएं होती हैं जो आपको ध्यान रखना है फ्रेंड।
तो न्यायिक व्यवस्था की पहली विशेषता इसमें देखिए कि अधिकरणों द्वारा विवादों का निपटारा करना। तो हमारे भारत में जो न्याय व्यवस्था है इसके अंतर्गत कुछ ऐसे अधिकरण कार्य कर रहे हैं जो विवादों का निपटारा करते हैं। अब जरूरी ही नहीं है कि हमारे भारत में कोई भी अगर केस है तो सारे के सारे केस इधर सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में या हमारे अधीनस्थ न्यायालयों में ही जाए। कुछ ऐसे भी मामले होते हैं जिनको हमारे अधिकरणों या प्राधिकरणों के माध्यम से निपटाए जाते हैं। आ रहा समझ में? जैसे नदियों के जल को लेकर विवाद है तो नदी जल प्राधिकरण होता है, ये उसका निपटारा करता है। आ रहा समझ में? इसके बाद में जैसे अधिकारियों को, प्रशासनिक अधिकारियों को कोई समस्या है तो इनके लिए प्रशासनिक प्राधिकरण का गठन किया गया है, तो वहाँ पर उनकी समस्या का समाधान आसानी से हो जाता है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर दूसरा पॉइंट इसमें आता है न्यायिक समीक्षा का अधिकार। तो हमारी जो न्यायपालिका होती है इसके पास न्यायिक समीक्षा का अधिकार होता है। इसका अर्थ क्या हुआ? तो इसका अर्थ होता है कि हमारी विधायिका के द्वारा ऐसा कोई कानून बनाया जाता है जो संविधान का अतिक्रमण करता हो, तो ऐसे कानून को, ऐसे विधि को हमारी न्यायपालिका उसमें जांच पड़ताल कर सकती है, उसकी न्यायिक समीक्षा कर सकती है और उसका न्यायिक पुनर्विलोकन भी कर सकती है। इसके बाद फिर जनहित याचिकाओं की व्यवस्था की गई हमारे भारत में। अब जनहित याचिका या इसी को लोकहित याचिका कहते हैं। तो इसका एक टॉपिक है फ्रेंड आगे, उसको पूरा डिटेल में मैं आपको पढ़ाऊंगा। यहाँ पर आप इसका सिर्फ एक लाइन में अर्थ समझ लीजिए कि इसका एक लाइन में अर्थ क्या होता है। तो जनहित याचिका का अर्थ होता है कि जनता के हित को ध्यान में रखते हुए जब न्यायालय स्वतः ही याचिका के रूप में उसे स्वीकार करता है, उसे हम जनहित याचिका कहते हैं। तो हमारा न्यायालय, हमारी न्यायपालिका इसे कहाँ से स्वीकार करेगी जनहित याचिका के रूप में? तो हमारे न्याय जो न्यायाधीश होते हैं समाचार पत्र में पढ़ लें या फिर जो सोशल साइट होती है उसमें कोई पढ़ ले समाचार, या फिर जो न्यूज़ चैनल होते हैं उसमें कोई न्यूज़ देख ले जिसमें व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन हुआ है, तो उसे स्वतः ही हमारा न्यायाधीश या सॉरी हमारी न्यायपालिका उसे स्वतः ही जनता के कल्याण को ध्यान में रखते हुए याचिका के रूप में स्वीकार करता है, इसलिए इसे जनहित याचिका कहते हैं। आ रहा समझ में? तो इसे आगे हम आपको पूरा बताएंगे डिटेल में जनहित याचिका के बारे में। इसके बाद फिर अगला आता है एकल न्यायपालिका। एकल न्यायपालिका का अर्थ होता है कि हमारे भारत में शीर्ष स्तर पर सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है। ठीक है, और सर्वोच्च न्यायालय जो भी निर्णय देता है वह सर्वमान्य होता है, सभी को मानना पड़ता है। ठीक है, अपील सुनने का अंतिम अधिकार हमारे भारत में सुप्रीम कोर्ट को दिया गया है, सर्वोच्च न्यायालय को ही दिया गया है। उसके बाद आप कहीं पर भी अपील नहीं कर सकते, एक मृत्यु दंड को छोड़कर। ठीक है, इसके बाद फिर अगला आता है न्यायाधीशों की नियुक्ति की कॉलेजियम व्यवस्था। मतलब हमारे भारत में जो न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है तो उसमें कॉलेजियम सिस्टम होता है या मंडल व्यवस्था होती है, उसमें इस कॉलेज न्यायाधीशों की नियुक्ति में कॉलेजियम का या मंडल व्यवस्था का महत्वपूर्ण रोल होता है। अब ये कॉलेजियम व्यवस्था क्या होती है, तो कॉलेजियम व्यवस्था में हम देखते हैं कि हमारे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश होते हैं तथा अन्य न्यायाधीश होते हैं, वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं, इनका एक समूह होता है जिसको हम कॉलेजियम सिस्टम कहते हैं या मंडल व्यवस्था के नाम से जानते हैं। तो न्यायाधीशों की नियुक्ति में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसके बाद फिर अगला आता है उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों में खंडपीठ व्यवस्था। तो हमारे भारत में जो सर्वोच्च न्यायालय है और हाई कोर्ट होते हैं, तो इनकी ब्रांच होती है, इनकी खंडपीठ की व्यवस्था भी की गई है। ये हमारे भारत में न्यायिक व्यवस्था की विशेषता होती है। एक और इसकी विशेषता है, वह है स्वतंत्र न्यायालय। मतलब हमारे भारत में जो न्यायालय कार्य करते हैं ये स्वतंत्र होकर कार्य करते हैं, बिना किसी के दबाव में आकर। हमारे न्यायालय किसी राजनेता या किसी कार्यपालिका के दबाव में आकर कोई निर्णय नहीं लेते हैं, ये स्वतंत्र होकर कार्य करते हैं। यही इस हमारी भारतीय न्याय व्यवस्था की विशेषता होती है, जो आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन इससे पूछ सकता है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसमें आगे न्यायपालिका के प्रमुख कार्य। तो हमारे भारत में जो न्यायपालिका की व्यवस्था की गई है, तो इस न्यायपालिका के कुछ महत्वपूर्ण कार्य हैं जो आपको ध्यान रखना है। तो इसका पहला कार्य देखिए, कानूनों की व्याख्या करना। तो हमारी जो न्यायपालिका होती है इसका प्रमुख कार्य है कानून की व्याख्या करना। तो कानून की व्याख्या करना कार्य क्यों करती है हमारी न्यायपालिका? क्योंकि जो भी कानून होते हैं ये ज़्यादातर परिस्थितियों में अस्पष्ट होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? अस्पष्ट होते हैं और इनकी भाषा कठिन होती है, इनकी भाषा क्लिष्ट होती है, जो आम आदमी की समझ से परे होते हैं। आम आदमी को कभी-कभी ये कानून की भाषा समझ में नहीं आती है, तो ऐसी परिस्थिति में हमारे न्यायपालिका को इसकी व्याख्या करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। और ऐसी स्थिति में हमारे न्यायाधीश अपने विवेक के अनुसार कानूनों की व्याख्या करते हैं, और जब ये कानूनों की व्याख्या करते हैं तो यही फिर आगे चलकर जनता के हित में जारी भी किए जाते हैं, ठीक है। और इसके बाद में जब ये व्याख्या करते हैं तभी इसका अर्थ स्पष्ट भी हो पाता है। ये आपको ध्यान रखना है। हमको समझ में नहीं आते हैं, जैसे कानून की भाषा है, अगर आप लोग और हम लोग पढ़ेंगे तो हमको आसानी से समझ में नहीं आती है, ठीक है। इसलिए इसके व्याख्या करने की आवश्यकता होती है। तो यह हमारे न्यायपालिका का प्रमुख कार्य होता है जो आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर दूसरा पॉइंट होता है संविधान की रक्षा करना। संविधान की रक्षा करना भी हमारे न्यायपालिका का प्रमुख कार्य होता है। तो संविधान की रक्षा करने का दायित्व हमारे सुप्रीम कोर्ट को दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड, ठीक है। तो यदि हमारी विधायिका ऐसा कोई कानून बनाती है या ऐसा कोई कानून पारित करती है जो संविधान की भावनाओं के प्रतिकूल होता है, तो हमारी न्यायपालिका उस कानून को असंवैधानिक घोषित कर सकती है।
आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। तो हमारी विधायिका ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगी जिससे हमारे भारतीय संविधान का अतिक्रमण होता हो, संविधान का उल्लंघन होता हो। और यदि हमारी विधायिका ने, मतलब संसद ने ऐसे कोई विधि बना दी है, ऐसा कोई कानून बना दिया है, तो हमारी न्यायपालिका अर्थात हमारा सर्वोच्च न्यायालय उसे शून्य घोषित कर सकता है, ठीक है, या उसे असंवैधानिक घोषित कर सकता है। यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर असंवैधानिक का अर्थ क्या होता है? जो संविधान के खिलाफ हो। तो जो संविधान के खिलाफ होता है उसे हमारी न्यायपालिका शून्य घोषित कर देती है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला महत्वपूर्ण कार्य देखिए, संघात्मक व्यवस्था की रक्षा करना। अब ये संघात्मक व्यवस्था क्या है फ्रेंड, तो ये हम आपको पहले भी बता चुके हैं, एक टॉपिक हमने आपको बता पढ़ाया था तो उस समय स्पष्ट किया था, लेकिन फिर भी जान लीजिए कि संघात्मक व्यवस्था क्या है। तो हमारे भारत में राज्यों का संघ, यही व्यवस्था क्या है, संघात्मक व्यवस्था है। और संविधान का अनुच्छेद एक में भी लिखा हुआ है कि भारतीय या भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा, ठीक है। तो हमारा भारत क्या है, राज्यों का संघ है, और इस संघीय व्यवस्था की रक्षा करना हमारे न्यायपालिका का महत्वपूर्ण कार्य होता है, ठीक है। तो संघ शासन व्यवस्था में केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों का स्पष्ट विभाजन किया जाता है। तो इस संघात्मक व्यवस्था में हमारे भारत में केंद्र सरकार कार्य करती है और राज्य सरकार कार्य करती है, और दोनों ही कार्यों के सॉरी दोनों ही सरकारों के कार्य अलग-अलग होते हैं, दोनों ही सरकार अपनी अपनी शक्तियों का उपयोग करती है, अर्थात इनके बीच में शक्तियों का स्पष्ट विभाजन होता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि हमारी केंद्र सरकार उनके कार्य करती है और हमारे राज्य की सरकार उनके कार्य करती है, ठीक है। तो संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार हमारी केंद्र सरकार को होता है और राज्य सूची के जो विषय होते हैं उस पर कानून बनाने तथा कार्य करने का अधिकार हमारी राज्य सरकार को होता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि दोनों ही सरकार के बीच में शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है। और कभी-कभी क्या होता है, तो कभी-कभी इन संघीय इकाइयों में आपस में या संघ और राज्यों के बीच में विवाद की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, तो इन विवादों का निर्णय भी हमारी न्यायपालिका ही करती है और न्यायपालिका इस समय जो निर्णय देती है वह सर्वमान्य होता है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है इसमें नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा करना, ठीक है। अब नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार भी पूछा जा चुका है कि नागरिकों के मूल अधिकार की रक्षा करना किसका दायित्व है, तो ये हमारे न्यायपालिका का है, ठीक है। अब इसमें देखिए तो न्यायालय नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा करता है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि न्यायालय क्या करते हैं, हमारे नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा करते हैं। इसके बाद फिर न्यायपालिका का विशेष उत्तरदायित्व होता है कि वह इस बात का ध्यान रखें कि इन अधिकारों का अतिक्रमण न हो। हमारी न्यायपालिका हमेशा इस बात का ध्यान रखती है कि हमारे भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का हनन न हो, नागरिकों के मौलिक अधिकार का उल्लंघन न हो। ये हमारी न्यायपालिका हमेशा इस बात का ध्यान रखती है। ठीक है, और यदि किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हुआ हो या किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन किया गया है तो वह पीड़ित व्यक्ति सीधे हमारे सर्वोच्च न्यायालय में जाकर याचिका दर्ज करा सकता है या सर्वोच्च न्यायालय के शरण में जा सकता है और न्याय प्राप्त कर सकता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला आता है कार्य अभियोगों के निर्णय। अभियोग मतलब जो केस होते हैं तो उनके निर्णय भी हमारी न्यायपालिका करती है। तो विधि के उल्लंघन से उत्पन्न मुकदमों का निर्णय हमारी न्यायपालिका ही करती है, यह आपको ध्यान रखना है। मतलब जो कानून का उल्लंघन होता है तो इससे संबंधित जितने भी केस होते हैं, जितने मुकदमे होते हैं, इनका निर्णय हमारी न्यायपालिका ही करती है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। इसके बाद फिर आगे देखिए इसमें कि नागरिकों के पारस्परिक विवादों का निर्णय हमारी न्यायपालिका ही करती है। जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच कोई विवाद होता है तो उसका निपटारा भी हमारी न्यायपालिका ही करती है। इसके बाद फिर नागरिकों के दीवानी व फौजदारी विवादों पर पक्ष तथा प्रतिपक्ष के विचार सुनकर हमारा न्यायालय फैसला सुनाते हैं। आ रहा समझ में? इसका अर्थ क्या हुआ? तो हम देखते हैं कि जब दो लोगों के बीच में विवाद होता है तो या तो दीवानी मामलों को लेकर विवाद होता है या फौजदारी मामलों को लेकर विवाद होता है। अब ये दीवानी और फौजदारी क्या है फ्रेंड? तो दीवानी का अर्थ होता है कि रुपया, पैसा, जमीन, दुकान, मकान का कोई मामला होता है या संपत्ति का मामला होता है तो वह दीवानी मामले के अंतर्गत आता है। और फौजदारी मामला क्या होता है? तो जब लड़ाई झगड़ा खून खराबा होता है तो ऐसा मामला फौजदारी के अंतर्गत आता है। तो दोनों ही प्रकार के मामलों को हमारा न्यायालय सुनता है और जो सही फैसला होगा वह सुनाता है। ठीक है, तो इसमें ऐसे नहीं कि किसी ने केस किया और तुरंत हमारे न्यायालय ने फैसला सुना दिया, इसमें पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों की बातें सुनी जाती है, उसके बाद फिर हमारा न्यायालय डिसीजन देता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला कार्य होता है प्रशासनिक कार्य। अब प्रशासनिक कार्य में क्या होता है तो न्यायालय अपने कर्मचारियों की नियुक्ति ये खुद करते हैं और न्यायालय की कार्यवाही से संबंधित प्रक्रिया का निर्धारण भी ये खुद ही करते हैं। इसके बाद फिर उन्हें छोटे-छोटे नियमों को लागू करने का भी अधिकार होता है फ्रेंड, याद रखना। तो प्रशासनिक अधिकार क्या होता है हमारे न्यायपालिका के? तो हमारे न्यायपालिका के प्रशासनिक अधिकार हैं कि इनके जो कर्मचारी होते हैं, इनके कर्मचारियों की भर्ती हमारे न्यायपालिका खुद ही करती है। इसके बाद फिर इनका टाइम क्या होगा न्यायालय में आने का, कार्य करने का, यह हमारे न्यायालय ही निर्धारित करते हैं। इसके बाद फिर इन्हें छुट्टी कब देना है, कब नहीं देना है, ठीक है, और कितने कर्मचारियों की आवश्यकता है, ये हमारे न्यायालय खुद ही कार्य करते हैं। इसमें ये स्वतंत्र होते हैं और इनका यही कार्य प्रशासनिक कार्य कहलाता है और हमारी सरकार इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकती। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। इसके बाद फिर अगला कार्य आता है परामर्श देना या सलाह देना। तो हमारी न्यायपालिका का यह परामर्श देने संबंधी अधिकार होता है। तो परामर्श देने संबंधी अधिकार अनुच्छेद 143 में वर्णित है, यह आपको ध्यान रखना है। तो न्यायपालिका हमारे राष्ट्राध्यक्ष को परामर्श देने का कार्य करती है, ठीक है। राष्ट्राध्यक्ष का मतलब क्या हो जाता है फ्रेंड? तो यहाँ पर राष्ट्राध्यक्ष का मतलब है हमारे महामहिम या हमारे राष्ट्रपति। तो हमारे राष्ट्रपति को समय के अनुसार या संविधान से संबंधित अगर कोई सलाह की आवश्यकता होती है तो हमारी न्यायपालिका मतलब हमारा सर्वोच्च न्यायालय हमारे राष्ट्रपति को सलाह दे सकते हैं। तो सलाह किस अनुच्छेद के अनुसार देते हैं? ये अनुच्छेद 143 के तहत। तो यह हमारे राष्ट्रपति के पास अधिकार है अनुच्छेद 143 के तहत कि वह सुप्रीम कोर्ट से या उच्चतम न्यायालय से सलाह ले सकते हैं, और हमारे इधर सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार है कि ये सलाह दे सकते हैं। अब यह जरूरी नहीं है कि हमारे सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दी गई सलाह को हमारे राष्ट्रपति माने। अब राष्ट्रपति माने या ना माने ये उनकी इच्छा पर निर्भर करता है, ठीक है। इसके बाद फिर अगला कार्य देखिए, अगला कार्य है विधि संबंधी कार्य। अब विधि संबंधी कार्य का मतलब क्या हो जाता है? तो विधि निर्माण भी हमारी व्यवस्था के का, व्यवस्थापिका का कार्य है। अब यहाँ पर व्यवस्थापिका का अर्थ क्या हो जाता है? तो यहाँ पर व्यवस्थापिका का अर्थ हो जाता है फ्रेंड हमारी विधायिका। आ रहा समझ में? तो विधायिका के द्वारा जब कानून बनाया जाता है, ठीक है, व्यवस्था बनाने के लिए, तो इसे ही हम व्यवस्थापिका के नाम से भी जानते हैं। तो विधायिका, व्यवस्थापिका, ठीक है, ये एक ही अर्थ होता है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। और हमारे भारत के स्तर पर ये व्यवस्थापिका कौन है? संसद है। हमारे भारत के स्तर पर विधायिका कौन है? संसद है। तो विधि निर्माण का कार्य वैसे तो किसका होता है? हमारी विधायिका का, हमारी व्यवस्थापिका का होता है। परंतु क्या होता है कि मुकदमों के निर्णय के संबंध में या मुकदमों के निर्णय में हमारे न्यायपालिका जब कानूनों की व्याख्या करती है तो यही व्याख्या फिर क्या होता है, कानून का रूप धारण कर लेती है। आ रहा समझ में? तो इस आधार पर भी हमारा न्यायालय या हमारी न्यायपालिका कानून निर्माण कर सकती है। जैसे आपको ध्यान हो तो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय दिया था कि जब भी कोई फिल्म सिनेमा में शुरू होगी तो सिनेमा में फिल्म शुरू होने से पहले हमारा राष्ट्रगान, ठीक है, जनगण मन अधिनायक जय हे, ये इसको पहले गाया जाएगा और जब यह स्क्रीन पर दिखाई देगा, पर्दे पर दिखाई देगा, तो उस समय सभी लोगों को सावधान की मुद्रा में खड़ा होना पड़ेगा। ये हमारे सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था, तो सभी को पालन करना पड़ा, ठीक है, और सभी को पालन करना पड़ा तो ये क्या हो गया, फिर कुछ समय के लिए कानून हो गया था, ठीक है। फिर जब लगा हमारे न्यायालय को कि हमने जो डिसीजन दिया है वह सही नहीं है, तो हमारे न्यायालय ने उस डिसीजन को वापस भी ले लिया है, ठीक है। तो ऐसे हम देखते हैं कि किसी निर्णय से संबंधित अगर हमारा सुप्रीम कोर्ट या हमारा न्यायालय कोई कानून की व्याख्या करता है तो वही फिर क्या बन जाता है, आगे चलकर कानून बन जाता है और उस कानून का पालन सभी को करना पड़ता है, ठीक है। और हमारे न्यायालय के द्वारा जो कानून लागू किया गया है या कानून घोषित किया गया है उसका जो भी उल्लंघन करता है, उसकी अवमानना करता है, तो उसे दंडित भी किया जाता है। ठीक है, अब आगे देखिए इसमें अगला कार्य है विविध कार्य। अब विविध कार्य का मतलब होता है विभिन्न कार्य। ठीक है, अब विभिन्न कार्य के अंतर्गत हमारा न्यायालय या हमारी न्यायपालिका क्या कार्य करती है, तो इसमें जो अल्पवयस्क व्यक्ति होते हैं तो अल्पवयस्क के लिए जायदाद के लिए एक ट्रस्टी या संरक्षक को नियुक्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है हमारी न्यायपालिका की। इसके बाद फिर दूसरा है नागरिक विवादों या नागरिक विवादों को मंजूरी देना। इसके बाद फिर निर्वाचन संबंधी विवादों को सुलझाना या इनकी अपील सुनना। इसके अलावा और भी बहुत सारे मुद्दे होते हैं जिनसे संबंधित हमारा न्यायालय या हमारी न्यायपालिका कार्य करती है और इन मुद्दों पर, इन मामलों पर, इन मुकदमों पर निर्णय देती है। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पर हमने आपको न्यायपालिका के कुछ प्रमुख कार्य बताए हैं जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें अगला न्यायपालिका की स्वतंत्रता। मतलब हमारे भारत में जो न्यायपालिका कार्य करती है तो इसे कुछ स्वतंत्रताएं भी दी गई हैं। कैसे, कौन कौन सी स्वतंत्रताएं हैं, तो ये देखिए इसमें पहली स्वतंत्रता है इनकी न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो यहाँ पर देखिए इसमें इनकी पहली स्वतंत्रता है न्यायाधीशों की नियुक्ति। तो संविधान के द्वारा सर्वोच्च और उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति का अधिकार राष्ट्रपति को सौंपा गया है, जो आवश्यकता अनुसार मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीशों से परामर्श भी लेते हैं। हर समझ में हमारे भारत में न्यायाधीशों की नियुक्ति का अधिकार किसको है? हमारे राष्ट्रपति को है। अब ध्यान रहे कि हमारे राष्ट्रपति यहाँ पर न्यायाधीशों की नियुक्ति तो करते हैं, परंतु इन्हें हटा नहीं सकते। इनको हटाने की प्रक्रिया बहुत कठिन है। ठीक है, इनको हटाने की प्रक्रिया जटिल है। और जिन न्यायाधीशों को नियुक्त किया गया है, इन्हीं न्यायाधीशों से समय-समय पर हमारे राष्ट्रपति परामर्श या सलाह भी लेते हैं। ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। इसके बाद फिर अगला देखिए, अगली स्वतंत्रता है दीर्घ कार्य अवधि तथा इन्हें सुरक्षा। अब दीर्घ कार्य अवधि का मतलब कि ये पैंसठ साल की उम्र तक सर्वोच्च न्यायालय में हमारे न्यायाधीश कार्य करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और जब तक ये पद पर रहते हैं तब तक इन्हें साधारण परिस्थितियों में या सामान्य परिस्थितियों में हटाया नहीं जा सकता। तो इन्हें किन परिस्थितियों में हटाया जाएगा? तो जब ये संविधान का अतिक्रमण करते हैं और सिद्ध कदाचार या असमर्थता की समस्या उत्पन्न होती है तो उस समय इन्हें हटाने के लिए हमारी संसद में महाभियोग प्रस्ताव लाया जाता है। अब ध्यान रहे कि जो हमारे संविधान निर्माता थे उन्होंने स्पष्ट किया है कि महाभियोग सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति के लिए प्रयोग में लाया जाएगा, परंतु हमारे भारत में हम देखते हैं कि इनको भी जब सर्व-, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, अन्य न्यायाधीश, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों को हटाने के लिए जिस प्रक्रिया को अपनाया जाता है तो उसको विशेष बहुमत कहते हैं। लेकिन कुछ लोगों के द्वारा इसे कह दिया गया है महाभियोग, लेकिन ध्यान रहे कि यह महाभियोग नहीं है, यह महाभियोग जैसी प्रक्रिया है।
ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम देखते हैं <clears throat> तो इन्हें साधारण परिस्थितियों में हटाया नहीं जा सकता है। तो किन परिस्थिति में हटाते हैं? तो या तो ये संविधान का अतिक्रमण करें, इसके बाद में फिर सिद्ध कदाचार या असमर्थता की समस्या उत्पन्न हो तो उस समय इन्हें हटाया जा सकता है। परंतु हटाने का आधार क्या होगा? तो संसद के पास यह अधिकार है। ठीक है, हमारे राष्ट्रपति अकेले इन्हें नहीं हटा सकते। अब इसके बाद देखिए फिर अगली स्वतंत्रता है कि न्याय क्षेत्र में कटौती नहीं की जा सकती। आ रहा समझ में? तो न्याय क्षेत्र में कटौती नहीं की जा सकती, इसका मतलब क्या है? तो संसद को उच्चतम न्यायालय के न्याय क्षेत्र एवं शक्तियों में कटौती का अधिकार नहीं है। आ रहा समझ में? मतलब कि जो मूल ढांचा होता है तो मूल ढांचा से संबंधित हमारी संसद को न्यायालयों की या न्यायपालिका की शक्ति में कटौती करने का अधिकार नहीं है। हमारे संविधान ने संसद को संविधान संशोधन करने की शक्ति तो दी है, परंतु हमारी संसद भी सीमित दायरे में ही संशोधन कर सकती है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। अगला आता है कार्यपालिका से पृथक्करण। कार्यपालिका से पृथक्करण का अर्थ क्या होता है? तो हमारा संविधान यह निर्देश देता है कि राज्य लोक सेवाओं के क्रियान्वयन के मामले में कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग रखें। आ रहा समझ में? तो कुल मिलाकर एक पॉइंट में आपको याद रखना है कि कार्यपालिका अलग कार्य करती है और हमारी न्यायपालिका अलग कार्य करती है। तो कार्यपालिका हमारे न्यायपालिका के कार्य में हस्तक्षेप नहीं कर सकती। हमारी कार्यपालिका को न्यायपालिका के कार्य में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं है। यही क्या है? यही है कार्यपालिका से पृथक्करण। ठीक है, अब कार्यपालिका क्या है तो मैं आपको पिछली क्लास में इसके बारे में बता चुका हूँ। ठीक है, तो कार्यपालिका सीधा सा अर्थ याद रखें आप कि विधायिका द्वारा बनाए गए कानून को लागू करने वाली संस्था कार्यपालिका कहलाती है। ठीक है, इसमें कौन-कौन आते हैं? तो इसमें स्थायी और अस्थायी कार्यपालिका दो भागों में इसको बांटा गया है। स्थायी कार्यपालिका में हमारे अधिकारी वर्ग आते हैं और इसके बाद में अस्थायी कार्यपालिका फिर दो भाग में बढ़ जाती है, एक वास्तविक कार्यपालिका और एक नाम मात्र की कार्यपालिका। नाम मात्र की कार्यपालिका में हमारे राष्ट्रपति और राज्यपाल आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और इसके बाद में वास्तविक कार्यपालिका में हमारे प्रधानमंत्री और उनकी अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद आती है और राज्यों के स्तर पर मुख्यमंत्री और उनकी अध्यक्षता वाली मंत्रिपरिषद यह वास्तविक कार्यपालिका में आती है। ठीक है, तो ये कार्यपालिका उनका कार्य अलग करती है और हमारे न्यायपालिका अलग कार्य करती है। तो कार्यपालिका को न्यायपालिका के कार्य में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं है। ठीक है, ये इसमें आपको ध्यान रखना फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए अगला आता है न्यायाधीशों के आचरण, ठीक है। अब न्यायाधीशों के आचरण, इसका अर्थ क्या हो जाता है? तो न्यायाधीशों के आचरण पर बहस नहीं हो सकती, उन्हें हटाने के प्रस्ताव पर ही संसद में विचार किया जा सकता है या चर्चा की जा सकती है। बाकी और किसी भी मुद्दे पर और बाकी न्यायाधीशों के किसी भी आचरण पर संसद में चर्चा करने का अधिकार हमारे संविधान ने नहीं दिया है। न ही संसद में और न ही विधानमंडल में इन न्यायाधीशों के आचरण पर विचार किया जा सकता है। ध्यान रखना, चाहे हमारी संसद हो चाहे हमारे विधानमंडल हो, इनमें न्यायाधीशों के आचरण से संबंधित कोई चर्चा नहीं की जाएगी। इस पर हमारे संविधान के द्वारा प्रतिबंध लगाया गया है, ठीक है। तो किन परिस्थितियों में चर्चा होगी? तो जब इन्हें हटाने का प्रस्ताव यदि रखा गया है तो उन परिस्थितियों में चर्चा हो सकती है, बाकी किसी भी परिस्थिति में हमारे न्यायाधीशों के आचरण पर कोई चर्चा नहीं होगी, ये आपको ध्यान रखना है। अगला आता है अवमानना पर दंड देने की शक्ति। अवमानना का अर्थ होता है कि न मानना। इसका मतलब क्या हुआ? तो जब हमारी न्यायपालिका अर्थात हमारे न्यायालय के द्वारा कोई निर्णय दिया जाता है और उस निर्णय या उस डिसीजन का पालन नहीं किया जाता है तो ऐसी परिस्थिति में हमारे न्यायालय को, हमारे न्यायपालिका को दंड देने की शक्ति प्राप्त है। हमारा न्यायालय दंड दे सकता है, सजा दे सकता है। सारा समझ में ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। मतलब कि हमारे न्यायपालिका के द्वारा, हमारे न्यायालय के द्वारा जो निर्णय दिया गया है उस निर्णय की आलोचना आप नहीं कर सकते। आ रहा समझ में? उसकी मर्यादा को बनाए रखना होगा आपको और उसकी प्रतिष्ठा को बनाए रखना होगा। जो व्यक्ति न्यायपालिका के द्वारा दिए गए निर्णय की अवमानना करता है, नहीं मानता है, आलोचना करता है, ऐसे व्यक्ति को हमारी न्यायपालिका को सजा देने का अधिकार, दंड देने का अधिकार प्राप्त है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला आता है कार्यप्रणाली के लिए नियम बनाने की शक्ति। और इसका अर्थ क्या होगा? तो आगे देखिए, इसमें इसका अर्थ होता है कि सर्वोच्च न्यायालय को अपनी प्रणाली के नियमन हेतु नियम बनाने का अधिकार प्राप्त है। मतलब यह हुआ कि हमारा सर्वोच्च न्यायालय जो भी कार्य करता है तो उससे संबंधित अगर हमारे सर्वोच्च न्यायालय को कोई नियम बनाना है तो वह नियम बना सकता है। लेकिन ध्यान रहे, संसद द्वारा निर्मित विधि के अंतर्गत ही होना चाहिए। आ रहा समझ में? और इस पर हमारे राष्ट्रपति का अनुमोदन भी आवश्यक होता है, राष्ट्रपति की अनुमति आवश्यक होती है। ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। हमारा सर्वोच्च न्यायालय नियम तो बना सकता है कार्य करने के लिए, परंतु विधि का उल्लंघन ना हो, कानून का उल्लंघन ना हो, ठीक है, ऐसा कोई भी नियम नहीं बना सकता। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। मतलब दायरे में रहकर सबको ही कार्य करना है, हमारे संविधान के दायरे में रहकर सभी को कार्य करना है, चाहे हमारी न्यायपालिका हो, चाहे हमारी विधायिका हो, चाहे कार्यपालिका हो, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर इसके अतिरिक्त इसके निर्णय या आदेश भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर मान्य होते हैं। मतलब हमारा सुप्रीम कोर्ट अगर कोई डिसीजन देता है, कोई निर्णय देता है, तो हमारे भारत में जितने भी राज्य हैं उन सभी राज्यों को मानना होगा और हमारे सभी राज्यों के जो न्यायालय हैं उन्हें भी मानना होगा। इसके बाद फिर अगला देखिए इसमें कर्मचारी वर्ग पर नियंत्रण। अब कर्मचारी वर्ग पर नियंत्रण का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है कि सर्वोच्च न्यायालय को अपने कर्मचारी वर्ग पर पूरे नियंत्रण का अधिकार प्राप्त होता है। मतलब कि सर्वोच्च न्यायालय में जो कर्मचारी कार्य करते हैं, जैसे टाइपिस्ट काम करते हैं, ठीक है, क्लर्क काम करते हैं, ठीक है, तो upper division clerk, lower division clerk और इसके बाद में भृत्य है और भी जो अन्य कर्मचारी होते हैं, इन सभी को हमारे सुप्रीम कोर्ट के नियमों का, आदेशों का पालन करना पड़ता है। इन सभी पर हमारा सुप्रीम कोर्ट नियंत्रण करता है, ठीक है। इसके बाद फिर कर्मचारियों की नियुक्ति, उनकी सेवा शर्तें मुख्य न्यायाधीश तथा अन्य न्यायाधीश द्वारा निर्धारित की जाती है। मतलब कितने कर्मचारियों की नियुक्ति करना है, ठीक है, इसके बाद में इनका वेतन कितने कर्मचारियों का बढ़ाना है, इसके बाद फिर कब से कब तक इनसे कार्य करवाना है, ये सभी हमारे न्यायालय निर्धारित करते हैं, हमारे न्यायालय डिसाइड करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। और इसमें महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है, तो इसमें हमारे मुख्य न्यायाधीश तथा जो अन्य न्यायाधीश होते हैं उनके द्वारा ये सब डिसाइड किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसमें अगला पॉइंट आता है, इसमें अवकाश प्राप्ति के बाद वकालत करने पर प्रतिबंध, ठीक है। अब अवकाश प्राप्त करने पर वकालत करने पर प्रतिबंध, यह भी प्रावधान किया गया है। अब अवकाश जब प्राप्त कोई भी न्यायाधीश कर लेता है, ठीक है, हमारे सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, अन्य न्यायाधीश हो, चाहे उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश हो, तो जब ये न्यायाधीश के पद से रिटायर हो जाते हैं तो उसके बाद ये कहीं पर भी वकालत नहीं कर सकते, अर्थात वकील के रूप में कार्य नहीं कर सकते, ठीक है, कोई भी केस नहीं लड़ सकते, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन हमारे संविधान में यह प्रावधान किया गया है कि अगर कोई विशेष प्रकार का कार्य है तो विशेष प्रकार के कार्यों को संपादन करने के लिए उनकी नियुक्ति की अनुमति हमारा संविधान देता है। जैसे कोई विशेष जांच करना हो, ठीक है, या और कोई अन्वेषण करना हो, तो उससे संबंधित इनकी अध्यक्षता में समिति गठित की जा सकती है या आयोग गठित किया जा सकते हैं। तो आपने देखा भी होगा कुछ समितियां और आयोग गठित होते हैं जिसमें हमारे न्यायाधीशों को उसका अध्यक्ष बनाया जाता है, ठीक है। तो अब समिति या आयोग जब गठित होते हैं और उस पर जब ये हमारे न्यायाधीश अपनी सिफारिश करते हैं, अपनी रिपोर्ट पेश करते हैं, तो इन्हें केंद्र सरकार के या राज्य सरकार के नियंत्रण में रहकर कार्य नहीं करना पड़ता, ये तो स्वतंत्र होकर अपनी रिपोर्ट पेश करते हैं। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना है।
इसके बाद फिर अगला आता है संचित निधि से व्यय। तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को जो वेतन दिया जाता है, इसके बाद जो भत्ते दिए जाते हैं, इसके बाद में उनके जो कार्यालय के खर्चे होते हैं, ये सभी खर्चे किस पर भारित होते हैं? तो सारे खर्चे हमारी संचित निधि पर भारित होते हैं। और ये जो संचित निधि होती है तो इस पर हमारी संसद में सिर्फ चर्चा की जा सकती है, इस पर मतदान नहीं किया जा सकता। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए इसमें आगे भारतीय न्याय प्रणाली के दोष। अब भारतीय न्याय प्रणाली के दोष कौन-कौन से हैं, तो इसमें देखिए जरा, पहला दोष है कि न्यायपालिका में पूर्ण पारदर्शिता और उत्तरदायित्व का अभाव होता है। ठीक है, पारदर्शिता का मतलब क्या हो जाता है, तो पारदर्शिता का मतलब होता है कि हमारे न्यायालय जो भी कार्य करें वह दिखना चाहिए, स्पष्ट जनता के सामने होना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है। न्यायालय के द्वारा जो कार्रवाई की जाती है वो सिर्फ न्यायाधीशों को ही पता होता है, हमें कुछ पता नहीं होता। ठीक है, इसके बाद उत्तरदायित्व का अभाव होता है इनके पास, ये पहला दोष है हमारी न्याय प्रणाली का। दूसरा दोष होता है कि न्यायाधीशों की संख्या में कमी। तो हमारे भारत में हम देखते हैं कि जितनी आवश्यकता है उतने न्यायाधीश अभी कार्यरत नहीं हैं, न्यायाधीश न्यायाधीशों की संख्या में कमी है, जिसके कारण क्या होता है कि हमारे भारतीय नागरिकों को न्याय प्राप्त होने में विलंब होता है। ठीक है, तो यही फिर इसका अगला दोष हो जाता है कि भारतीय नागरिकों को या लोगों को न्याय प्राप्ति में विलंब होता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला दोष है कि न्यायपालिका के समक्ष जो लंबित मामले हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। आ रहा समझ में? अब हमारे भारत में जो न्यायपालिका होती है तो उनके समक्ष इतने सारे लंबित, इतने सारे पुराने मामले पड़े हैं कि वो उन पर डिसीजन नहीं दे पा रहे हैं। आ रहा समझ में? तो ये भी हमारे न्याय प्रणाली का दोष होता है। अगला है पथभ्रष्ट न्यायाधीशों को दंडित करने के प्रभावकारी उपाय और साधनों की कमी है। मतलब हमारे भारत में कुछ ऐसे भी न्यायाधीश होते हैं जो अपने मार्ग से भटक कर कार्य करते हैं, तो ऐसे न्यायाधीशों को दंडित करने के लिए कोई प्रभावी उपाय हमारे भारत में नहीं है। हमारे संविधान में ऐसी कोई व्यवस्था अलग से नहीं की गई है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। इसके बाद फिर अगला आता है खर्चीली एवं जटिल न्याय प्रणाली। मतलब हमारे भारत में जो न्याय प्रणाली है बहुत खर्चीली है और कठिन प्रक्रिया है। इसके बाद फिर अगला आता है कि गरीबों के लिए उचित कानूनी सहायता का अभाव है, जिसके कारण हमारे भारत में गरीबों को न्याय प्राप्त नहीं हो पाता। इसके बाद फिर विचाराधीन अभियुक्त, बहुत सारे ऐसे मुकदमे केस अभी लंबित है जिन पर कोई निर्णय हमारी न्यायपालिका नहीं कर पा रही है। ठीक है, तो ये सब दोष थे। अब इसके बाद देखिए कि जो हमारी न्यायिक प्रणाली में दोष है उनको कैसे सुधारा जाए, तो इसको सुधारने के लिए कुछ उपाय हैं। तो पहला उपाय है कार्य दिवसों की संख्या में वृद्धि की जाए, ठीक है, मतलब कि जो हमारे न्यायालय कार्य करते हैं, न्यायाधीश कार्य करते हैं, तो इनके कार्यों, इनके दिनों में थोड़ी संख्या बढ़ाई जाए, ठीक है। इसके बाद फिर अगला है कि न्यायिक प्रणाली में प्रौद्योगिकी के प्रयोग को अधिक बढ़ावा दिया जाए, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। इसके बाद फिर अगला है रिक्त पदों पर नियुक्तियाँ की जाए, मतलब न्यायाधीश के जो पद खाली पड़े हैं उनको शीघ्रता से भरा जाए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। अब इसके बाद फिर अगला आता है न्यायिक जवाबदेही को सुनिश्चित किया जाए। इसके बाद फिर अगला पॉइंट इसमें आता है न्यायपालिका की स्वतंत्रता की सुनिश्चितता की जाए, मतलब हमारी न्यायपालिका को और अधिक स्वतंत्रता प्रदान की जाए जिससे ये और स्वतंत्र होकर कार्य करें और शीघ्रता से अपने निर्णय दें। इसके बाद फिर निःशुल्क न्यायिक पहुंच हो, मतलब हमारे भारत में जो गरीब व्यक्ति है उसको निःशुल्क न्याय प्राप्त हो, ऐसी कोई व्यवस्था की जानी चाहिए। इसके बाद फिर अगला है कि चयन प्रक्रिया में पारदर्शिता एवं योग्य व्यक्तियों का चयन किया जाए। आ रहा समझ में? इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है कि इसमें संरचनात्मक क्षमता में वृद्धि की जाए, मतलब हमारे यहाँ पर जो न्यायपालिका है इसकी जो संरचना है इसके क्षमता में वृद्धि की जाए, मतलब कुल मिलाकर न्यायाधीशों की संख्या को और बढ़ाया जाए। इसके बाद फिर संगठनात्मक कार्य क्षमता में वृद्धि की जाए, मतलब हमारे जो न्यायालय होते हैं इनकी कार्य क्षमता में और वृद्धि की जाए। ये सब इसके उपाय होते हैं। तो इन सभी को अगर अमल में लाया जाए, इन उपायों को, सुझाव को अमल में लाया जाता है तो हमारे भारत में निश्चित ही जो न्याय प्रणाली के दोष हैं उनको दूर किए जा सकते हैं। इसके बाद फिर अब आगे देखिए कि हमारे भारत में जो न्यायपालिका होती है यह संविधान के प्रहरी के रूप में भी कार्य करती है। तो हमारे न्यायपालिका के द्वारा संविधान के प्रहरी के रूप में कैसे कार्य किया जाता है, तो इसमें देखिए, इसमें संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में वर्णित प्रक्रिया के अनुरूप अगर नहीं किया जाता है तो हमारा सर्वोच्च न्यायालय उसे अवैध घोषित कर सकता है, ये उसके पास अधिकार है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है कि संवैधानिक मामलों में अंतिम निर्णयकर्ता हमारा सर्वोच्च न्यायालय ही होता है, ठीक है। अगर कोई भी संवैधानिक मामला है और उससे संबंधित कोई विवाद है या कोई भी मामला है तो उसमें अंतिम निर्णय देने का अधिकार किसके पास है? हमारे सर्वोच्च न्यायालय के पास होता है, यह आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर अगला पॉइंट है कि कोई भी ऐसा कानून या संशोधन जो संविधान के मूलभूत ढांचे के खिलाफ हो तो उसे हमारा सुप्रीम कोर्ट या हमारा सर्वोच्च न्यायालय पूर्णतः या जहां तक अतिक्रमण हुआ है वहां तक उसे शून्य घोषित कर सकता है। ये हमारे न्यायालय को पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त है, ये शक्तियां प्राप्त हैं।
इसके बाद फिर आगे देखिए, इसमें अगला पॉइंट आता है फ्रेंड कि न्यायिक सक्रियता व जनहित याचिका के मामले में न्यायालय संविधान के संरक्षक का कार्य करता है। तो हमारा सुप्रीम कोर्ट, हमारा सर्वोच्च न्यायालय, ये न्यायिक सक्रियता और जनहित याचिकाओं के मामले में ये संविधान के संरक्षक का कार्य करता है। इसलिए एग्जाम में कई बार भी पूछा जाता है कि संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है, तो हमारे सर्वोच्च न्यायालय को कहते हैं। इसके बाद फिर अगला आता है सर्वोच्च न्यायालय को विधायिका द्वारा बनाए गए मौलिक अधिकारों से संबंधित कानूनों का पुनर्निरीक्षण करने की शक्ति प्राप्त होती है। ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। जब भी कोई कानून ऐसा बनाया जाता है हमारी विधायिका के द्वारा जो मौलिक अधिकारों का हनन करता हो, मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता हो, तो ऐसे कानून की जांच करने का अधिकार हमारे सर्वोच्च न्यायालय के पास होता है। और अगर ऐसा कानून बना है जो मौलिक अधिकार का उल्लंघन कर रहा है तो उसे शून्य घोषित भी हमारा सुप्रीम कोर्ट कर सकता है। ठीक है, इसके बाद फिर अगला पॉइंट आता है इसमें कि न्यायालय नागरिकों को मौलिक अधिकार की उपलब्धता सुनिश्चित करने हेतु संवैधानिक उपचारों के लिए या संविधानों के उपचार के तहत पांच प्रकार की रिट जारी करता है, जिससे नागरिकों के मौलिक अधिकारों का संरक्षण किया जाता है। अब ये पांच प्रकार की रिट कौन सी होती है फ्रेंड? तो ये पांच प्रकार की रिट मैं आपको बता चुका हूँ जब हमने आपको मौलिक अधिकार का टॉपिक पढ़ाया था। इसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार प्रच्छा, उत्प्रेषण और प्रतिषेध, ये पांच रिट होती है जो हमारा सर्वोच्च न्यायालय भी जारी करता है और हमारे राज्य के उच्च न्यायालय भी जारी करते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद फिर कि राज्यों के द्वारा संविधान में वर्णित कार्यक्षेत्रों को छोड़कर अगर कार्य करने संबंधी कोई कार्य राज्य करता है, अर्थात क्या हुआ कि जब कोई भी राज्य संविधान के दायरे से बाहर कार्य करता है या संविधान के क्षेत्र को छोड़कर बाहर कार्य करता है, मतलब राज्य को जो शक्तियां दी गई है संविधान के द्वारा कि अपने क्षेत्र में रहकर या अपने क्षेत्राधिकार में रहकर कार्य करे, और जब कोई राज्य इसका उल्लंघन करता है, अपने क्षेत्राधिकार से बाहर कार्य करता है, तो हमारा सर्वोच्च न्यायालय उसके द्वारा किए गए कार्य को रद्द कर सकता है या शून्य घोषित कर सकता है। यह अधिकार हमारे सर्वोच्च न्यायालय के पास होता है फ्रेंड। ठीक है, तो इस प्रकार से आज का हमारा यह टॉपिक समाप्त होता है फ्रेंड। तो नेक्स्ट टॉपिक में हम आपको पढ़ाएंगे उच्चतम न्यायालय के बारे में, जो बहुत ही आपके लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो तब तक के लिए पढ़ते रहिए और देखते रहिए हमारे कल्याणी आईएएस अकेडमी के सभी वीडियोस जो आपको mppsc mains exam में सफलता दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। Thanks for watching.